हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका study smart studio में। आज हम medival history में भक्ति आंदोलन के प्रमुख संतों के बारे में पढ़ेंगे। इस टॉपिक को हम दो भाग में डिवाइड करके पढ़ेंगे। आज हम सिर्फ दक्षिण भारत के संत, संतों के बारे में पढ़ेंगे। तो चलते हैं सेशन की ओर। भक्ति आंदोलन के संत। सातवीं और आठवीं शताब्दी में भक्ति आंदोलन के प्रमुख संत अलवार संत, नयनार संत और शंकराचार्य थे। फर्स्ट क्वेश्चन है, भक्ति आंदोलन का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? राइट आंसर है सी, श्वेतांबर उपनिषद में। नेक्स्ट है, भारत में भक्ति आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई है? राइट आंसर है बी, दक्षिण भारत से। और भक्ति आंदोलन का सर्वप्रथम उल्लेख श्वेतांबर उपनिषद में मिलता है। और दक्षिण भारत में भी कहाँ से हुई थी? तमिल क्षेत्र से। तमिल क्षेत्र कर्नाटक और महाराष्ट्र के बीच स्थित है। नेक्स्ट है, दक्षिण भारत में भक्ति आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? रामानुजाचार्य ने, जबकि उत्तर भारत में इसकी शुरुआत रामानंद ने की थी। नेक्स्ट है, भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से उत्तर भारत में लाने का श्रेय किसे जाता है? रामानंद को। रामानंद ने भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से उत्तर भारत लाया था। नेक्स्ट है, भक्ति आंदोलन का प्रारंभ किसने किया था? भक्ति आंदोलन का प्रारंभ अलवर संतों द्वारा किया गया था और अलवर संतों की संख्या कुल बारह थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भक्ति संस्कृति का भारत में पुनर्जन्म कब हुआ था? राइट आंसर है डी, पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में। सबसे पहले भक्ति आंदोलन की शुरुआत छठवीं व सातवीं शताब्दी में संतों द्वारा की गई थी, अलवर और नयनार संतों द्वारा। लेकिन भक्ति संस्कृति का भारत में फिर से पुनर्जन्म हुआ और कब हुआ था? पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में। नेक्स्ट है, अलवर संत मुख्यतः किसके भक्त थे? अलवर संत मुख्यतः विष्णु के भक्त थे। अलवर संत का अर्थ होता है ज्ञानी व्यक्ति। अलवर संत का अर्थ होता है ज्ञानी व्यक्ति और यह एकेश्वरवादी थे, अर्थात एक ही ईश्वर में विश्वास रखते थे। नेक्स्ट है, अलवर संतों की संख्या कितनी थी? बारह थी। अलवर संत कुल बारह थे। यह उनके नाम हैं जिनमें से आपको दो तीन ही याद रखने हैं। एक ना मालवार, अंडाल और कुलशेखर, इन तीनों के नाम बहुत महत्वपूर्ण हैं। नेक्स्ट है, एकमात्र महिला अलवर संत कौन थी? राइट आंसर है ए, अंडाल। अंडाल बारह अलवर संतों में से एकमात्र महिला संत थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अलवर संतों में कौन महानतम और उत्कृष्ट कोटि के संत थे? नंबलवार। नंबलवार सबसे महानतम और उत्कृष्ट कोटि के अलवर संत थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह अलवर संत जो पूर्व में त्रावणकोर के राजा थे। कुलशेखर एक ऐसे अलवर संत हैं जो पहले त्रावणकोर के राजा हुआ करते थे, लेकिन बाद में वह संत बन गए। नेक्स्ट है, नंबलवार ने कौन से ग्रंथ लिखे थे? राइट आंसर है डी, उपरोक्त सभी। नंबलवार अलवर संत ने तिरुवृत्तम, तिरुवारिसिरम, पेरियति रुबंदादि और तिरुवेमुल यह सभी ग्रंथों की रचना की थी। नेक्स्ट है, चतुर्वेद की रचना किस अलवर संत द्वारा की गई थी? नंबलवार द्वारा। नंबलवार के चारों ग्रंथों को मिलाने पर वह चतुर्वेद की रचना हो जाती है। नंबलवार के चारों ग्रंथों को चतुर्वेद कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एकमात्र अलवर महिला संत अंडाल ने किस ग्रंथ की रचना की थी? राइट आंसर है डी, उपरोक्त सभी। महिला संत अंडाल ने मच्चियार, तिरुमोली और बिरुपब्बई ग्रंथ की रचना की थी। नेक्स्ट है, नयनार संत मुख्यतः किसके भक्त थे? नयनार संत शिव के भक्त थे और इनकी संख्या कितनी थी? तिरसठ थी। नेक्स्ट है, नयनार संतों की कुल संख्या कितनी थी? तिरसठ और नयनार संत शिव के भक्त थे। नेक्स्ट है, शंकराचार्य का जन्म कहाँ हुआ था? शंकराचार्य का जन्म केरल में हुआ था और केरल में भी कहाँ? केरल में अलवर नदी के पास कलाडी नामक ग्राम में सात सौ अट्ठासी ईस्वी में हुआ था और शंकराचार्य की मृत्यु उत्तराखंड में हुई थी। ये भी आपको याद रखना है। शंकराचार्य का जन्म केरल में अलवर नदी के पास कलाड़ी नामक ग्राम में सात सौ अट्ठासी ईस्वी में हुआ था। वह मृत्यु उत्तराखंड में हुई थी। नेक्स्ट है, शंकराचार्य के गुरु का क्या नाम था? गोविंद योगी। शंकराचार्य के गुरु का नाम गोविंद योगी था। और शंकराचार्य को परमहंस की उपाधि किसने दी थी? इनके गुरु ने ही दी थी। शंकराचार्य की माता का नाम आर्यम्बा या सुभद्रा था और इनके पिता का नाम शिवगिरी था। यह भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, शंकराचार्य का दार्शनिक मत क्या था? अद्वैतवाद। शंकराचार्य का दार्शनिक मत अद्वैतवाद था। नेक्स्ट है, हिंदू मान्यता के अनुसार शंकराचार्य को किसका अवतार माना जाता है? शंकर का अवतार। और शंकराचार्य का मत कौन सा था? अद्वैतवाद। अद्वैतवाद में को तीन भागों में बांटा गया है। इसके तीन तत्व थे, तत्व मीमांसा, ज्ञान मीमांसा और आचार दर्शन। अद्वैतवाद के कितने पहलू थे या तत्व थे? तीन। नेक्स्ट है, हिंदू धर्म को सुव्यवस्थित करने के लिए संत शंकराचार्य ने किस संप्रदाय की स्थापना की थी? शंकराचार्य ने स्मृति संप्रदाय की स्थापना की थी। इसी संप्रदाय में इन्होंने पंचदेवोपासना का सिद्धांत बताया था। किसमें बताया था? स्मृति संप्रदाय में। दक्षिण भारत में इन्होंने धार्मिक जीवन हेतु नव ब्रह्मचार धर्म और तपस्वी वर्ग की स्थापना की थी। ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, शंकराचार्य ने कौन से ग्रंथ पर टीका लिखा था? राइट आंसर है डी, उपरोक्त सभी। शंकराचार्य ने उपनिषद, श्रीमद् भागवत गीता और ब्रह्मसूत्र पर टीका लिखा था। इन तीनों ग्रंथों को मिलाकर प्रस्थानत्रयी कहा जाता है। इन तीनों ग्रंथों को क्या कहा जाता है? प्रस्थानत्रयी। नेक्स्ट है, शंकराचार्य की प्रमुख रचना कौन सी है? राइट आंसर है डी, उपरोक्त सभी। शंकराचार्य की प्रमुख रचना ब्रह्मसूत्र महाभाष्य, गीताभाष्य, प्रपंच सारतंत्र और उपदेश साहसी है। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म की महायान शाखा से प्रभावित होने के कारण शंकराचार्य को क्या कहा गया था? प्रच्छन्न बौद्ध। शंकराचार्य को प्रच्छन्न बौद्ध भी कहा जाता था। नेक्स्ट, शंकराचार्य ने कुल चार मठों की स्थापना की थी। वैसे तो शंकराचार्य ने अनेक मठों की स्थापना की थी, लेकिन चार मठ मठ प्रमुख कौन कौन से हैं? यह है ज्योतिपीठ, शारदापीठ, गोवर्धन पीठ, श्रृंगेरी पीठ। ज्योतिपीठ विष्णु को समर्पित है और यह उत्तराखंड के बद्रीनाथ में है। शारदा पीठ कृष्ण को समर्पित है और यह गुजरात के द्वारिका में है। गोवर्धन पीठ बलभद्र व सुभद्रा को समर्पित है व यह पुरी के उड़ीसा के पुरी में स्थित है। और श्रृंगेरी मठ शिव को समर्पित है और यह कर्नाटक के मैसूर में है। शंकराचार्य ने पांचवें मठ की स्थापना तमिलनाडु के कांचीपुरम में की थी। नेक्स्ट है, शंकराचार्य ने पांचवें मठ की स्थापना कहाँ की थी? राइट आंसर है डी, तमिलनाडु के कांचीपुरम में। नेक्स्ट है, चार मठों के प्रमुख को क्या कहा जाता था? महंत कहा जाता था। चार मठों के प्रमुख को महंत कहा जाता था। नेक्स्ट है, श्रृंगेरी मठ के प्रमुख को क्या कहा जाता था? श्रृंगेरी मठ के प्रमुख को जगत गुरु कहा जाता था, जबकि अन्य मठों के प्रमुख को महंत कहा जाता था। श्रृंगेरी मठ शिव को समर्पित है और यह कर्नाटक के मैसूर में स्थित है। नेक्स्ट है, रामानुजाचार्य का जन्म कहाँ हुआ था? राइट आंसर है ए, मद्रास में। 1017 ईस्वी में मद्रास के पेरम्बर में रामानुजाचार्य का जन्म हुआ था और एक ईस्वी में तमिलनाडु के श्रीरंगम में इनकी मृत्यु हो जाती है। नेक्स्ट है, रामानुजाचार्य के गुरु का नाम क्या था? रामानुजाचार्य ने वेदों में प्रशिक्षण कांचीपुरम के यादव प्रकाश से लिया था और यही इनके गुरु थे। नेक्स्ट है, रामानुजाचार्य किस संप्रदाय से से संबंधित थे? रामानुजाचार्य श्री संप्रदाय से संबंधित थे। नेक्स्ट है, रामानुजाचार्य का दार्शनिक मत क्या था? इनका दार्शनिक मत विशिष्ट द्वैतावाद था। विशिष्ट द्वैतावाद, रामानुजाचार्य का दार्शनिक मत विशिष्ट द्वैतावाद था और यह किस संप्रदाय से संबंधित थे? श्री संप्रदाय से संबंधित थे। नेक्स्ट है, किस चोल राजा से मतभेद होने के कारण रामानुजाचार्य को श्रृंगेरी छोड़ना पड़ा था? राइट आंसर है ई, कुलोतुंग प्रथम से। इस कारण यह होयसल यादव राजवंश विष्णुवर्धन के राज्य पहुंच गए थे। श्रृंगेरी छोड़कर यहाँ यह कहां पहुंच गए थे? विष्णुवर्धन के राज्य पहुंच गए थे। नेक्स्ट है, दक्षिण भारत में किस संत को विष्णु का अवतार माना जाता था? राइट आंसर है डी, रामानुजाचार्य को। रामानुजाचार्य ने श्री संप्रदाय से संबंधित थे और इनका मत क्या था? विशिष्टाद्वैतावाद। नेक्स्ट है, रामानुजाचार्य की प्रमुख रचना कौन सी थी? राइट आंसर है डी, उपरोक्त सभी। इन्होंने श्रीभाष्य, गीताभाष्य और वेदांत सार की रचना की थी। नेक्स्ट है, भक्ति को दार्शनिक आधार प्रदान करने वाले आचार्य कौन थे? राइट आंसर है सी, रामानुजाचार्य। रामानुजाचार्य ने भक्ति को दार्शनिक आधार प्रदान किया था। यह श्री संप्रदाय से संबंधित थे और इनका मत विशिष्टाद्वैतावाद है। नेक्स्ट है, सनकादि संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? राइट आंसर है डी, निम्बार्काचार्य ने। और इनका मत क्या है? द्वैताद्वैतवाद। नेक्स्ट है, सुदर्शन चक्र का अवतार और सूर्य का अवतार किसे माना जाता है? निम्बार्काचार्य को। निम्बार्काचार्य को सुदर्शन चक्र और सूर्य का अवतार माना जाता था। नेक्स्ट है, निम्बार्काचार्य का दार्शनिक मत क्या था? द्वैता द्वैतवाद। निम्बार्काचार्य का दार्शनिक मत द्वैताद्वैतवाद था और यह सनकादि संप्रदाय से संबंधित थे। सनकादि संप्रदाय को निबाई संप्रदाय भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, निम्बार्काचार्य का कार्यक्षेत्र कहाँ था? मथुरा। इनका कार्यक्षेत्र मथुरा था और यह राधे की पूजा किया करते थे और यह कृष्ण को शिव का अवतार मानते थे। निम्बार्काचार्य के गुरु नारद थे। निम्बार्काचार्य के गुरु कौन थे? नारद। और नारद के गुरु सनकादि थे। नेक्स्ट है, निम्बार्काचार्य की रचना कौन सी थी? राइट आंसर है ई और बी उपरोक्त दोनों। निम्बार्काचार्य ने वेदांत परिजात सौरभ और दस लोकी सिद्धांत रत्न इन दोनों की रचना की थी। नेक्स्ट है, मध्वाचार्य ने किस संप्रदाय की स्थापना की थी? राइट आंसर है बी, ब्रह्मा संप्रदाय की। माधवाचार्य ने ब्रह्मा संप्रदाय की स्थापना की थी और इनका मत द्वैतवाद था। इनका मत क्या था? द्वैतवाद। नेक्स्ट है, माधवाचार्य का दार्शनिक मत क्या था? द्वैतवाद। और माधवाचार्य ने ब्रह्मा संप्रदाय की स्थापना की थी। नेक्स्ट है, माधवाचार्य के शिष्य जयतीर्थ ने उनके उपदेशों को किसमें संकलित किया था? राइट आंसर है सी, सूत्रभाष में। माधवाचार्य के शिष्य जयतीर्थ ने उनके उपदेशों को सूत्रभाष में संकलित किया था। इनकी मृत्यु के बाद यह संप्रदाय दो भागों में विभक्त हो जाता है। यह दो भाग कौन कौन से हैं? बिरबट और गृहस्थ। बिरबट और गृहस्थ। बिरबट की स्थापना केशवभट्ट और गृहस्थ की स्थापना हरिव्यास नामक शिष्य ने की थी। नेक्स्ट है, विष्णु स्वामी ने किस संप्रदाय की स्थापना की थी? राइट आंसर है रुद्र संप्रदाय। विष्णु स्वामी ने रुद्र संप्रदाय की स्थापना की थी और इनका मत शुद्ध द्वैतावाद है। नेक्स्ट है, विष्णु स्वामी का दार्शनिक मत क्या था? शुद्ध द्वैतावाद। विष्णु स्वामी ने रुद्र संप्रदाय की स्थापना की थी और इनका मत शुद्ध द्वैतावाद है। Thanks for watching. यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।